अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ मूंग दाल की कचौरी, जो बनाने में बहुत ही आसान होता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। मूंग दाल की कचौरी बहुत आसानी से बन जाती है। चलिए हम इसका सामान तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ तीन चम्मच मूंग दाल भर के ले लिया है। पाँच छः अदरक लहसुन की कलियाँ ले ली हैं, एक टुकड़ा अदरक का, एक हरी मिर्च ले लिया है। लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को हम लोग चिली कटर से काट लेंगे। अब मैंने पैन को फ्लेम पर रख दिया है। इसमें हम मूंग दाल डाल के इसको भून लेंगे। मूंग दाल को मैंने भून के ले लिया है। आप इसको उबाल कर भी ले सकते हैं। मूंग, हमारा मूंग दाल भुना गया है। अब हम इसको ठंडा करने के लिए प्लेट में रख लेंगे। हमारा मूंग दाल ठंडा हो गया है। अब हम इसको मिक्सर जार में डालकर इसको, इसका पाउडर हम लोग बना लेंगे। देखिए, हमने मूंग दाल को पीस के ले लिया है। हमने इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च डाल दी है। थोड़ा सा नमक डाल दिया है। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी है। दो से ढाई चम्मच मैंने इसमें तेल थोड़ा थोड़ा करके मिलाया है। देखिए, हमने मूंग दाल तैयार करके रख लिया है। चलिए अब हम लोग आटा लगा लेते हैं। यहाँ मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम मैदा ले लिया है। हमने इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दिया है, आधा चम्मच नमक डाल दिया है, थोड़ा सा हमने इसमें सोडा ऐड कर दिया है और मैंने इसमें दो चम्मच रिफाइंड तेल ऐड कर दिया है। अब हम लोग थोड़ा सा इसको आटा को, मैदा को हम लोग खस्ता कर लेंगे। देखिए, हमने थोड़ा ही सा खस्ता किया है, ज़्यादा नहीं किया है। अब चलिए हम लोग मैदा को गूँथ लेते हैं। मैंने यहाँ एक गिलास पानी ले लिया है। पानी को हम थोड़ा थोड़ा डाल कर गूँथेंगे। देखिए, हम लोग अच्छे से इसको मिला लेंगे। पानी मैंने ठंडा लिया है, नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी हमने लिया है।
मैदे को अच्छे से थोड़ा गूँथ लेंगे, जब तक चिकना ना हो जाए। देखिए हम, हमारा मैदा हमने गूँथ कर रख लिया है। देखिए मैंने सॉफ्ट गूना है। अब हम लोग इसको एक गीले कपड़े से ढक कर रख देंगे दस मिनट के लिए। देखिए हमने इसको अच्छे से ढक के रख दिया है। आटा गूँथने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ गिलास पानी का यूज़ किया है। चलिए हम अपने कचौड़ी बनाना शुरू करते हैं। चलिए मैं आपको अपना मैदा दिखाती हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है हम लोग का मैदा। इसको एक बार थोड़ी देर के लिए मिला लेंगे अच्छे से। देखिए एकदम सॉफ्ट हो गया है। चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। पहले हम लोग लोई बना लेंगे। देखिए इसमें ऐसे करके थोड़ा सा ही भरना है, ज़्यादा नहीं भरना है। देखिए हमने एक पेड़ा बना के रख लिया। उसी तरीके से हम दूसरा भी बनाएंगे। इसी तरीके से हम पूरा बना के रख लेंगे। देखिए हमने बना के पेड़ा बना के रख लिया है। चलिए अब इसकी पूड़ियाँ बेल लेते हैं। इसको आराम से हम लोग बेलेंगे। देखिए मैंने एक पूड़ी बेल लिया है। देखिए हो गया हमारा पूड़ी। अब इसको हम लोग रख लें। अब इसी तरीके से अब दूसरी पूड़ी हम लोग बेल लेंगे। ये बहुत ही आराम से बन जाता है, कोई परेशानी नहीं होती है और बच्चे भी बहुत शौक़ से खाते हैं। हमने सारी कचौड़ी बेल के रख ली है। चलिए अब इसको छान लेते हैं। मैंने कढ़ाई को फ्लेम पर रख दिया है। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम तेल डाल देंगे।
तेल हमारा गरम होने लगा है। देखिए, हमने इसमें थोड़ा सा आटा डाल के चेक किया था कि हम लोग का तेल गरम हुआ है कि नहीं। देखिए, हमारा तेल अच्छे से गरम हो गया है। अब हम इसमें अपनी पूरियाँ डालेंगे। देखिए, हमारी पूरी फूल रही है। इसको पलट देंगे। इसको उलट पलट के अच्छे से हम लोग इसको बना लेंगे। देखिए, मैंने दूसरी पूरी उसी में डाल दी है। देखिए, हमारा पूरी का कलर कितना अच्छा आया है। चलिए हम इसको निकाल लेंगे। निकाल लेते हैं। इसी तरीके से हम सारी पूरियाँ इसमें छान लेंगे। मैंने दो और बना दिया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें। देखिए, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। एक बार मेरे तरीके से आप कचौड़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसा बना है। अल्लाह हाफिज़।